नमस्कार, Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 14 फरवरी है 2023 मंगलवार। तो 14 फरवरी दिन मंगलवार का सिंह राशि वालों का दिन कैसा बीतेगा, इसकी संपूर्ण विस्तृत चर्चा इस वीडियो में की जाएगी। वीडियो को आखिर तक देखें। देखिए, आज जो ग्रह स्थिति है वो ये है कि सूर्य शुक्र शनि एक संग चल रहे हैं कुंभ राशि के अंदर। तो सिंह राशि वालों के सप्तम घर में चल रहे हैं सूर्य शुक्र और शनि। आज अनुराधा नक्षत्र है और योग ध्रुव है। तो अनुराधा सुबह दो बजे तक रहेगा, दोपहर दो बजे तक, उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र आ जाएगा। आज अष्टमी तिथि सुबह नौ बजे तक है, उसके बाद नवमी तिथि आ जाएगी। और चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में है, यानी कि नीच का चंद्रमा है आज। तो वृश्चिक राशि के चंद्रमा को नीच का चंद्रमा कहते हैं। अब बात करते हैं आज का शुभ समय की। आज अगर आप कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं तो शुभ समय ट्वेल्व ट्वेंटी से लेके वन ओ क्लॉक तक है। ये अभिजीत मुहूर्त है। इस मुहूर्त में कार्य करने से जीत निश्चित होती है और ये भगवान विष्णु का टाइम होता है। इस समय दोपहर में ट्वेल्व ट्वेंटी से लेके वन ओ क्लॉक के बीच में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। अगला जो अच्छा मुहूर्त है वो है विजय मुहूर्त। ये टू थर्टी थ्री तक है, दो बज के तैंतीस मिनट से लेके थ्री एटीन तक है। तो एक तरह से मान लीजिए आप टू थर्टी से लेके थ्री फिफ्टीन तक का ये टाइम है, फोर्टी फाइव मिनट्स का। इस समय भी आप कार्य कर सकते हैं। अब बात करते हैं दिशाशूल की। तो आज दिशाशूल नॉर्थ दिशा में रहेगा, तो नॉर्थ की दिशा आज आपके लिए यात्रा के लिए शुभ नहीं है। और अगर आपको यात्रा नॉर्थ में करनी पड़े तो आप दस कदम किसी अन्य दिशा में, जैसे साउथ की दिशा में जाके फिर नॉर्थ की दिशा में जा सकते हैं। या फिर आप घर से निकलने से पहले गुड़ खा लें, ये भी दिशाशूल का परिहार है। तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं राशिफल की। तो सिंह राशि वालों के सप्तम स्थान में सूर्य चल रहे हैं, शुक्र चल रहे हैं, शनि चल रहे हैं। तो सूर्य और शुक्र की आपस में मित्रता नहीं है और वो आपके सप्तम दाम्पत्य स्थान पत, या पत्नी स्थान, पार्टनरशिप का स्थान, लिक्विड करेंसी का स्थान और डेली खर्चों का या डेली इनकम का स्थान है। वहाँ पे सूर्य शुक्र शनि चल रहे हैं और चंद्रमा चल रहे हैं आपके नीच के अष्टम वृश्चिक राशि में। तो सिंह राशि वालों को आज व्यापार में तो लाभ है, कामकाज में भी लाभ है और इनके कार्य बातचीत से ही होंगे। जितने ज़्यादा आज आप अपने जो भी मुद्दे हैं उनको बातचीत के द्वारा ही सॉल्व करेंगे। और एक्स्ट्रा इनकम के लिए आप कोई कार्य करना चाहते हैं, पार्टनरशिप में कार्य करना चाहते हैं या पार्ट टाइम जॉब करना चाहते हैं, या फिर आप अभी तक बेरोजगार हैं और नई नौकरी की तलाश कर रहे हैं, तो उसके लिए आज का दिन ठीक है।
चंद्रमा आपके फोर्थ स्थान में चल रहे हैं, तो फोर्थ स्थान हमारे सुख का होता है, माता का होता है और भूमि भवन वाहन का भी होता है। इस स्थान पे चंद्रमा है और वो भी नीच के चंद्रमा है, तो आपके माता का स्वास्थ्य थोड़ा सा ख़राब हो सकता है या फिर ये हो कि आपके माता से संबंध खराब हो जाए। तो संभावना ये है कि आपके माता से संबंध आपके थोड़े से सही नहीं रहेंगे, थोड़े से वाद विवाद हो सकता है और आपका टाइम भी उसमें ख़राब हो सकता है। कार्यक्षेत्र की बात करें तो कार्यक्षेत्र में स्थिति आपके पक्ष में है। उच्च अधिकारी के साथ आपको बातचीत करते समय सावधानी बरतनी चाहिए, वहाँ थोड़ी सी परेशानी है। या फिर यूँ मान सकते हैं कि उच्च अधिकारी या जो हायर अथॉरिटी है उससे आपको हेल्प कम मिले, सहयोग और कॉपरेशन कम मिले। ट्रांसफ़र की बातें भी वहाँ हो सकती है, या तो उच्च अधिकारी का ट्रांसफ़र हो या फिर आपका ट्रांसफ़र हो, इस तरह की बात भी हो सकती है। तो आपको हर व्यक्ति की हेल्प करनी चाहिए और हर व्यक्ति से आपको सहयोग मिलेगा। तो आप हर व्यक्ति की हेल्प करें और उनसे सहयोग मिले। ये है आपके ऑफिस के अंदर स्थिति। नौकरी में आपको माहौल तो अच्छा मिल रहा है, बस यही है कि उच्च अधिकारियों को आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अब <clears throat> बात करते हैं विद्यार्थियों की। विद्यार्थियों के लिए समय ठीक है। जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, नई नौकरी की तलाश तैयारी कर रहे हैं, उनको नई नौकरी मिल सकती है। पार्ट टाइम जॉब वालों की नौकरी की तलाश आज पूरी हो सकती है, उनको पार्ट टाइम जॉब मिल सकती है। आज आपको व्यापार में कुछ ना कुछ तो फ़ायदा अवश्य ही होगा, परंतु आप बड़े निवेश से बचें। कोई भी बड़ा निवेश आप व्यापार में कर रहे हैं तो थोड़ा ठहर जाएं, दो तीन दिन ठहर जाएं। जल्दबाजी में आपको नुकसान हो सकता है, तो भावनाओं में न बहे, दिमाग से काम ले और बड़े निवेश करते समय किसी जानकार की सलाह अवश्य लें। बात करते हैं दाम्पत्य जीवन और प्रेम जीवन की, तो जो भी आपका साथी है उसको आप, उसका सहयोग आपको मिलेगा। आप अपने साथी की भावनाओं को समझें और उसके संग संबंध अच्छी तरह से बना सक बना के चलें। बात करते हैं दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन भी आपका ठीक चल रहा है। जीवन साथी के साथ सही से व्यवहार करें, जीवन साथी की भावना को समझें और जीवन साथी से बातचीत करते समय वाणी पे संयम रखें। जो भी आपकी चिंता है, जो भी आपकी परेशानी है या जो भी आपके पारिवारिक मुद्दे हैं, उन पे जीवन साथी के साथ वार्ता करें, विचार विमर्श करें, उसको वार्ता में शामिल करें, तो सभी कुछ अच्छा चल रहा है। जीवन साथी को आप अपने विचारों से अवगत कराना चाहते हैं तो आज का दिन श्रेष्ठ है। पार्टनर को आप अपने जीवन अपने विचारों से अवगत कराना चाहें, वहाँ भी टेस्ट ठीक चल रहा है। तो कुल मिला के सही चल रहा है। आप अपने पार्टनर को आज गिफ्ट भी दे सकते हैं, तो सही है। बस यही है कि आप जीवन साथी की भावनाओं को समझें और जल्दबाजी न करें।
आज के दिन आपको स्वास्थ्य की बात करें तो सिर में दर्द रह सकता है, या फिर आपका कोई पुराना जो रोग है वो भी उभर के आ सकता है। जो पुराना रोग है जो आप सोच रहे थे हाँ ठीक हो गया ठीक हो गया, उससे भी आपको परेशानी हो सकती है। सावधानी यही रखनी है कि आप अपने खान पान पर नियंत्रण रखें और प्रॉपर नींद लें, और थकान से भी आपको हो सकता है तो प्रॉपर आराम करें ताकि आपका स्वास्थ्य सही रहे। व्यापार में आपको लाभ है, बड़ा ऑर्डर मिलेगा, परंतु सभी कार्य व्यापार में आप जल्दबाजी में न करें। सबके सहयोग, सबकी मदद से कार्य करें। संतान से संबंध बना के चलें और संतान के साथ अपना टाइम व्यतीत करें। संतान आपको खुशी देना चाहती है, आप उसकी खुशी में शामिल हो और जो भी संतान को परेशानी है उसकी परेशानी सुने और उसको दूर करें। कुल मिला के संतान से संबंध सुधारने का टाइम है और उच्च अधिकारियों से भी आप बातचीत करते समय ध्यान रखें। सब कुछ सही चल रहा है। एक्स्ट्रा इनकम के लिए आप प्रयास करेंगे, वो भी आपके सफल होंगे। तो इस टाइप की ग्रह स्थिति आपको ये प्रभावित करेगी। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखें और आपका आयु आरोग्य ऐश्वर्य बढ़ता रहे और इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।